केंद्रीय मंत्री श्री नितिन गडकरी जी ने आज से लगभग पाँच महीने पहले द इंडियन एक्सप्रेस के माध्यम से बताया कि वो भारत को इलेक्ट्रिक व्हीकल और lithium-ion battery इन दोनों इंडस्ट्रीज में ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना चाहते हैं। तो हुई इस अनाउंसमेंट के बाद देश की कई बड़ी और छोटी कंपनियों ने इस प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट किया और अब इस प्रोजेक्ट को और ज़्यादा इंक्रीज करने के लिए देश की बड़ी battery manufacture companies में शामिल Exide Industries भी अब भारत के अंदर बड़े पैमाने पर lithium-ion बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग शुरू करने जा रही है। और जैसा कि पिछले एक वीडियो में हमने आपको बताया कि टाइम्स ऑफ india के माध्यम से नीति आयोग ने बताया था कि वो ग्लोबल लेवल पर जितनी भी लिथियम माइंस हैं जहां पर अभी चाइनीज़ गवर्नमेंट नहीं पहुंची हुई है, उन सभी को india एक्वायर करने वाला है। सो गवर्नमेंट के इन्हीं सब बड़े डिसीजंस के बाद Exide Industries ने डिसाइड किया कि वो भारत के अंदर मल्टी gigawatt plant establish करेंगे और इस काम को एक्साइड ग्रुप अकेले नहीं करने वाली है। एक्साइड ग्रुप की ही सब्सिडरी कंपनी जिसको हम Exide Leclanche Energy Private Limited के नाम से जानते हैं, जो कि करंटली नेक्स्ट चार्ज के अंडर में काम कर रही है। अब ये दोनों कंपनियां मिलकर के भारत के अंदर lithium-ion सेल्स और बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग करेंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक माने तो कंपनी ने कहा कि वो भारत की ACC यानी Advanced Chemistry Cells को मैन्युफैक्चर करने का काम सबसे पहले शुरू करेगी और यहाँ पर वो मेक इन india और पीएलआई स्कीम जैसी भारतीय योजनाओं का सबसे ज़्यादा फायदा उठाएंगी। और अगर हम बात करें एक्साइड ग्रुप के बारे में तो ये कंपनी ज़्यादातर लेड एसिड बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग करती हैं, लेकिन आने वाला टाइम lithium-ion बैटरीज का है और लेड एसिड बैटरीज को बड़े पैमाने पर रिसाइकल नहीं किया जा सकता। लेकिन Exide Industries की भारत के अंदर सात अलग अलग जगहों पर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं जहां पर वो लेड एसिड बैटरीज को मैन्युफैक्चर करने का काम करती है। लेकिन अब लेड एसिड बैटरीज को धीरे धीरे कम किया जाएगा और lithium-ion बैटरीज का प्रोडक्शन इंक्रीज किया जाएगा। तो फाइनली बात कर लेते हैं कि कंपनी किन मेजर प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पर बैटरीज को डिजाइन और मैन्युफैक्चर करेगी। तो यहाँ पर सबसे पहले ईवी यानी automotive, power, telecom, infrastructure project, computer industry as well as railways, mining, defence, इन सभी प्रोजेक्ट के ऊपर काम करेगी। और इससे पहले रिलायंस इंडस्ट्रीज ने भी अनाउंस किया है कि वो भारत के अंदर चार ऐसी बिग गीगा फैक्ट्रीज को इंस्टॉल करेंगे जहां पर बड़े पैमाने पर battery पावर को स्टोर किया जा सकेगा। इसी के साथ में टाटा पावर्स भी देश के अंदर अपनी नई lithium-ion सेल और battery manufacturing यूनिट पर काम कर रही है जो कि गुजरात में बनाई जाएगी। सो एक्साइड ग्रुप के इस बड़े डिसीजन के बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।